Hey everyone, myself Anshul Dhiman and welcome back to my YouTube channel Education Hub. So friends, जैसा कि आप जानते हैं मैं डेली मेरी वीडियो में आप सभी के लिए एक इंपॉर्टेंट टॉपिक लेकर आती हूँ। या तो वो होता है आपकी डिमांड पर होता है या फिर मुझे कोई अगर टॉपिक आपके लिए इंपॉर्टेंट लगता है तो मैं वो लेकर आती हूँ। तो ऐसे ही मैं आज इस वीडियो में आपके साथ एक जो है स्पीच यानी कि एक भाषण शेयर करने वाली हूँ, जो है हमारा आज का टॉपिक आज के संदर्भ में गांधी की प्रासंगिकता, है ना। तो आज के संदर्भ में गांधी जी की प्रासंगिकता पर भाषण मैं आपके लिए लेकर आई हूँ। I hope जैसा कि अभी हमारी गांधी जयंती आने वाली है, सेलिब्रेट की जाने वाली है, तो उस पर आपके लिए ये essay जो है बहुत हेल्पफुल होगा। और अगर आप इसको सिंपल टॉपिक गांधी जयंती पर भाषण के रूप में भी यूज़ करना चाहते हैं तो आप इसको कर सकते हैं। ओके, सो इसीलिए जो है इसको आप स्पीच को एंड तक ध्यान से ज़रूर देखिएगा, जिससे कि आपकी कोई भी एक अट्रैक्टिव लाइन मिस ना हो जाए। इसमें लास्ट में मैंने एक कोटेशन भी आपके लिए यूज़ की है, I hope वो भी आपके लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होगी। सो, अगर आपको ये स्पीच पसंद आती है तो अपने वैल्यूएबल फीडबैक्स मुझे ज़रूर दीजिएगा, क्योंकि गाइस देखिए मैं आपको हमेशा बोलती हूँ कि आपके जो लाइक कमेंट्स होते हैं वो मेरे लिए एक अच्छा मोटिवेशन का वर्क करते हैं, और आपके जो वैल्यूएबल फीडबैक्स होते हैं उनसे मैं अपने आप को इंस्पायर कर पाती हूँ और अपने आप को इम्प्रूव भी कर पाती हूँ, क्योंकि आप मुझे कुछ और भी ज़्यादा अच्छे अच्छे सजेशंस देते हैं मेरे essay के लिए, मेरी वीडियोज़ के लिए। ओके, सो अब हम स्टार्ट करते हैं हमारा भाषण। सबसे पहले आप ऐसे बोलेंगे, यहाँ उपस्थित सभी माननीयों, आदरणीय प्रधानाध्यापक, शिक्षकगण और मेरे प्यारे मित्रों, आप सभी को सुबह का नमस्कार। फिर आप अपना नेम बोलेंगे, ऐसे बोल सकते हैं, मैं अंशुल धीमान, और जैसा कि आप सभी जानते हैं कि हम सब यहाँ एक बहुत प्यारा उत्सव मनाने में जुटे हैं जो गांधी जयंती कहलाता है। इस अवसर पर मैं आज आप सभी को महात्मा गांधी जी पर, जो कि हमारे राष्ट्रपिता हैं, उनके बारे में दो शब्द बतलाना चाहती हूँ। युग पुरुष महात्मा गांधी जी ने, जिनका जन्म 2 अक्टूबर अठारह सौ उनसठ को हुआ था, उन्होंने अपने विचारों से न केवल भारत को आज़ादी दिलाई बल्कि समाज में अनेक सुधार भी किए। उनके विचार देश काल में सीमित न होकर सीमाओं से परे हैं। वे स्वदेशी को प्राथमिकता देते थे। उनका मानना था कि स्वदेशी से हमारा देश आत्मनिर्भर बन सकता है। वर्तमान अस्थिरता के दौर में जहां एक ओर कोविड नाइन्टीन जैसी महामारी लोगों को हताश और बेहाल किए है, वहीं दूसरी ओर इसके आर्थिक परिणाम भी लोगों को भविष्य के लिए आशंकित किए हुए हैं। आज संपूर्ण विश्व बाजारवाद के दौड़ में शामिल हो चुका है। लालच की परिणति युद्ध की सीमा तक चली जाती है।
ऐसे में गांधीवाद की प्रासंगिकता पहले से कहीं अधिक हो जाती है। घृणा को दूर करने के लिए गांधी जी की प्रासंगिकता को अपनाने की ज़रूरत है। अतः अंत में मैं अपनी वाणी को विराम देते हुए यही कहना चाहूँगी कि हमें गांधी जी के गांधी जी विचारों को भली भांति समझने की और उन्हें प्रासंगिक बनाने की आवश्यकता है। गांधी जी आज के दौर में भी प्रासंगिक है। यही वजह है कि हम उन्हें निरंतर स्मरण करते हैं, तब भी जब हम उनका अनुकरण करने में अपने को असमर्थ पाते हैं। फिर एक आप अच्छी सी लास्ट में कोटेशन बोलना चाहें, इससे आपका जो स्पीच होगी वो और ज़्यादा इफ़ेक्टिव हो जाएगी। युग बढ़ा तुम्हारी हंसी देख, युग हटा तुम्हारी भ्रकुटी देख, तुम अचल मेखला बन भू की, खिंचते काल पर अमिट रेख। सो फ्रेंड्स, ये था मेरा एक अच्छा सा भाषण आप लोगों के लिए। आई होप ये आप लोगों को ज़रूर पसंद आया है। और अगर आपको इसकी PDF चाहिए या फिर मेरे चैनल पर प्रोवाइड कराए गए जो कंटेंट है उनमें से आपको जो है एक्सपेक्ट जो है एक्सेप्ट क्विज़ को छोड़ के, क्योंकि क्विज़ जो है वो मैं आपको MCQs जो लेकर आती हूँ वैसे ही आपको डिफ़ाइन करती हूँ, उनकी मेरे पास PDF नहीं होती है। बट जो बाकी कंटेंट है, चाहे वो आपकी पोएम हो, चाहे वो आपका एसे हो, चाहे वो कोई स्पीच हो या कोई स्लोगन्स हो, वो आपको मैं, आप मेरा इंस्टाग्राम अकाउंट है, सेम नेम है eduhubwithanshu के नाम से, वहाँ पे आप मुझे सर्च कीजिए, फॉलो कीजिए, पर्सनली टेक्स्ट करके बताइए कि आपको किस टॉपिक पर PDF चाहिए। वहाँ पर मैं आपको without any cost PDF provide कराती हूँ। बस मेरी कॉस्ट इतनी होती है कि प्लीज़ गाइज़ आप मुझे बस अपना ऐसे ही कंटिन्यूस सपोर्ट करते रहें, ठीक है? क्योंकि आपकी जो वोट, वोट समझ लीजिए आप, एक, एक इंसान का जैसे वोट होता है और जो हमारे प्राइम मिनिस्टर्स होते हैं उनके लिए कितना वैल्यू करता है, तो ऐसे ही आपके जो सब्सक्रिप्शंस होते हैं, आपका एक जो लाइक होता है वो मेरे लिए बहुत वैल्यू रखता है। सो गाइज़ आई होप आपको ये पसंद आया है। Good luck for your competition and आज के लिए इतना ही। Thank you so much.